Campus activewear limited का आ रहा है आईपीओ। काफी समय के बाद आईपीओ आ रहा है। आज के सिंगल वीडियो में आपको सारे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। कंपनी क्या करती है, फाइनेंशियल्स कैसे है, वैल्यूएशंस कैसी है, स्ट्रेंथ कैसी है, वीकनेस क्या है, उसी के साथ साथ मेरा पर्सनल ओपिनियन क्लियर और सिंपल वर्ड्स में आपको मिलने वाला है। तो इस वीडियो को अभी से ही लाइक कर दीजिए और इससे पहले कि हम आईपीओ का रिव्यू स्टार्ट करें, दो इंपॉर्टेंट पॉइंट। मुझे टेलीग्राम पे फॉलो करना मत भूलिएगा, दो लाख से ज्यादा मेंबर्स ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। ओरिजिनल चैनल का नाम है invest Aaj For Kal. सेकंड, मुझसे इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट हो जाइएगा, फिफ्टी थाउजेंड से ज्यादा मेंबर्स इंस्टाग्राम पे भी कनेक्टेड है। इंस्टाग्राम पे ऑफ लेटली मैं काफी ज्यादा एक्टिव हूं। दोनों ओरिजिनल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, फ्रॉड आईडी से बच के रहिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का आईपीओ रिव्यू। सबसे पहले कंपनी के बारे में बेसिक पॉइंट्स को कवर करते हैं। दो हज़ार पाँच में कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी। इंडिया की लार्जेस्ट फुटवेयर ब्रांड में से कंपनी एक होने वाली है। कंपनी के पास प्रोडक्ट बेस बहुत डाइवर्स है, चाहे वो हो walking shoes, running shoes, floaters, slippers, flip flop, उसी के साथ साथ सैंडल्स, सब कुछ बहुत सारे कलर्स में और प्राइस रेंज में कंपनी के पास अवेलेबल है। सेल ऑब्वियसली ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से कंपनी करते जा रही है। चार सौ से ऊपर डिस्ट्रीब्यूटर्स है जो अट्ठाईस स्टेट्स और 625 सिटीज में डाइवर्सली बहुत ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटेड है। अठारह सौ दो से ऊपर का रिटेलर्स का भी नेटवर्क कंपनी के पास अवेलेबल है। 25.60 मिलियन पेयर कंपनी आज के दिन बना सकती है अपनी पांच मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में एज ऑन थर्टीएथ सितंबर 2021। कंपनी की स्ट्रेंथ की बात करें तो सबसे पहले इंडिया की लार्जेस्ट ब्रांड है। अगर हम फुटवेयर में बात करें, पंद्रह परसेंट के आसपास का शेयर कंपनी के पास ऑलरेडी अवेलेबल है। सेकंड, कंपनी का मेन फोकस होता है सस्टेनेबल डिजाइन बनाने के ऊपर और एक ऐसे डिजाइन को प्रोड्यूस करना जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मीट कर रहा है। आज के दिन अट्ठासी से ऊपर डिजाइनर कंपनी ने ऑलरेडी हायर इस काम के लिए कर रखे हैं। थर्ड, कंपनी की जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है उसे रेप्लिकेट कर पाना बहुत डिफिकल्ट है। हंड्रेड परसेंट कंप्लीट असेंबली का काम कंपनी इन हाउस कर रही है। उसी के साथ दो मैन्युफैक्चरिंग सबसे इंपॉर्टेंट होती है। पहली होती है अपर मैन्युफैक्चरिंग, 83.33% कंपनी इन हाउस कर रही है। और सेकंड, सोल मैन्युफैक्चरिंग क्योंकि थोड़ी सी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड होती है, 62.50% काम आउटसोर्स्ड है पर बैलेंस इन हाउस हो रहा है। और अगर असेंबली की बात करें, हंड्रेड परसेंट कंपनी इन हाउस करते जा रही है। फोर्थ, कंपनी का सेल्स और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क ऑब्वियसली बहुत स्ट्रांग है, नंबर्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। फिफ्थ, कंपनी ने अपनी ब्रांड बिल्डिंग पे अच्छा खासा एक्सपेंडिचर किया और स्ट्रॉन्ग ब्रांड बिल्डिंग कर दी है। अगर हम फिगर्स की बात करें तो लास्ट तीन साल में हर साल बीस करोड़ के ऊपर का ब्रांड के ऊपर ब्रांड बिल्डिंग, ब्रांड रिकॉग्निशन और ब्रांड को प्लेस करने के ऊपर कंपनी ने एक्सपेंडिचर किया है। और ये एक्सपेंडिचर में से अगर हम बात करें डिजिटल मार्केटिंग पे कितना एक्सपेंस हुआ है, वो बढ़ता ही जा रहा है। ऑलमोस्ट अगर हम चार साल पहले की बात करें तो सिर्फ वन पॉइंट करोड़ डिजिटल एक्सपेंडिचर होता था, जो आज के दिन 16 करोड़ के आसपास हो गया है। मतलब कंपनी ने एडवर्टाइजिंग के नए तरीकों को बहुत अच्छी तरीके से एकोमोडेट किया है और एक अच्छा बजट एडवर्टाइजमेंट के लिए हमेशा मेंटेन किया है। फाइनली काफी एक्सपीरियंस टीम है मैनेजमेंट की और कंपनी की, वो हमें पता चली जाएगा जैसे हम फाइनेंशियल्स को चेकआउट करेंगे। प्रमोटर्स की बात करें तो हरि कृष्ण अग्रवाल और निखिल अग्रवाल कंपनी के प्रमोटर्स होने वाले हैं। फाइनेंशियल्स में नजर डालें तो 2019 में टोटल एसेट्स 5000 मिलियन के आसपास के थे, 2020 में 7000 मिलियन तक पहुंच गए थे, 2021 में 6800 मिलियन के आसपास थे। 31 दिसंबर 2021 बिल्कुल रिसेंट डेटा की बात करें 8800 मिलियन के आसपास कंपनी के टोटल एसेट्स पहुंच गए। ग्रोइंग रेट अच्छी है। टोटल रेवेन्यू की बात करें ऑलमोस्ट 6000 मिलियन के आसपास थे 2019 में, नेक्स्ट ईयर 7300 मिलियन के ऊपर, 2021 में 7100 मिलियन के ऊपर और अभी दिसंबर 2021 तक का डेटा आ चुका है 8400 मिलियन के आसपास। फाइनली प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो 2019 में 386 मिलियन, रफली 38 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था। 2020 में 623 मिलियन, 2021 में 268 मिलियन, 31 दिसंबर 2021 तक 848 मिलियन के आसपास का कंपनी का टोटल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हो जाता है। फाइनेंशियल्स ओवरऑल बात करें काफी स्ट्रांग है। देखिए एक ध्यान रखिएगा चीज का, रिसेंट क्वार्टर में और रिसेंट ईयर में जैसे ही आईपीओ आने वाला था अचानक से कंपनी के फाइनेंशियल्स काफी अच्छे हुए। कंपनी हमें सफिशिएंट रीजन दे रही है, पर जब भी ऐसा होता है मुझे थोड़ा सा इफ और डाउट लगने लग जाता है। अगर हम रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो 18% के ऊपर का एवरेज पिछले तीन साल का निकल के आ जाता है। रिटर्न ऑन इक्विटी निकल के आता है ऑलमोस्ट, अगर हम 2019 की बात करें तो 21%, 2020 में 25%, 2021 में 9% के आसपास था, थोड़ा सा ड्रॉप हुआ था, पर अभी दिसंबर की क्वार्टर तक की बात करें 2021 में तो 23% के आसपास का वापस से पहुंच चुका है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ भी ऑब्वियसली 2021 में डिप मारी थी, यूजुअली 20% के आसपास है। ईपीएस की बात करें तो रफली दो के आसपास का एवरेज हमारा निकल के आता है। अगर हम 31 दिसंबर 2021 के एग्जैक्ट फिगर की बात करें 2.82 के आसपास का ईपीएस हमारे सामने आ जाता है। मतलब ये कि कंपनी के फाइनेंशियल्स बहुत स्ट्रांग है। मानना पड़ेगा कि कंपनी के profit after tax, revenue, financial सब कुछ स्ट्रांग है, पर जो वैल्यूएशन कंपनी डिमांड कर रही है वो टुवर्ड्स दी हायर साइड है। ये हम सभी को सामने सामने बड़े आसानी से दिख रहा है। ऑब्जेक्ट ऑफ इशू की बात करें तो मोटा मोटी पूरा का पूरा होने वाला है ओएफएस। इंपॉर्टेंट डेट्स को चेकआउट कर लेते हैं। आईपीओ ओपन होगा ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अप्रैल को, क्लोज होगा ट्वेंटी एट्थ ऑफ अप्रैल को और अलॉटमेंट डिसाइड होगा फोर्थ ऑफ मई को। रिफंड स्टार्ट होगा फिफ्थ ऑफ मई तक। शेयर्स क्रेडिट होंगे सिक्स्थ ऑफ मई को और आईपीओ की लिस्टिंग की डेट है नाइन्थ ऑफ मई।
By the way ninth of May just for my reference मेरे मम्मी और पापा की एनिवर्सरी की भी डेट आ जाती है। देखिए, ये पर्सनल टच था, वीडियो में जरूरी होता है। अगर हम लॉट के साइज की बात करें तो 51 शेयर्स का एक लॉट होगा, 14,892 रुपीस का एक लॉट होने वाला है। रिटेल कैटेगरी अच्छी खासी ओवर सब्सक्राइब होगी, तो एक लॉट से ज्यादा अप्लाई करने का कोई यूज नहीं है। प्री इश्यू शेयर होल्डिंग की बात करें 78.21% था प्रमोटर के पास, आफ्टर इश्यू 74.1% के आसपास रह जाएगा। रिटेल के लिए होने वाला है 35%, क्यूआईबी है 50% का। एम्प्लॉय का डिस्काउंट है 27 रुपीस पर शेयर का। इश्यू का साइज है 1400 करोड़ के आसपास का और पूरा का पूरा है ओएफएस। 51 शेयर्स का लॉट है, आईपीओ का प्राइस है 278 से लेके 292 के बीच का। हमें यूज करना होता है cut off price. And finally book building process से कंप्लीट आईपीओ होने वाला है। एनएसई बीएसई दोनों पे लिस्टिंग होगी। आईपीओ के रिलेटेड सारी डिटेल्स हम कवर कर चुके हैं। अब इससे पहले मेरे ओपिनियन पे जाए, अगर अभी तक आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं या किसी भी फैमिली मेंबर के पास डीमैट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपन लिंक्स आपको मिल जाएंगे। काफी सारे ऑफर्स भी चल रहे हैं अभी डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए, तो ओपन कराना मत भूलिएगा। साथ ही साथ प्राइवेट चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मेरे पर्सनल ओपिनियन की बात करें तो इस आईपीओ का नेगेटिव है थोड़ा सा वैल्यूएशंस, पर ओवरऑल आईपीओ काफी अच्छा है। रफली 15% के आसपास के लिस्टिंग इनकी एक्सपेक्टेशंस आज के दिन इस आईपीओ में बन सकते हैं। कंपेरेटिवली अच्छा आईपीओ है, मेरे रडार पे रहने वाला है, एटलीस्ट रिटेल कैटेगरी के लिए आज के दिन मैं कंसिडर करने वाला हूं। वैसे हमारे पास 5 से 7 दिन अभी भी बचे हैं। फाइनल ओपिनियन आपको सेकंड डे ऑफ आईपीओ मिल जाएगा। रादर अगर क्लियर रहा ओपिनियन तो फर्स्ट डे पे मैं बताने की कोशिश करूंगा, पर on the face of it एक अच्छा आईपीओ है जिसको मैं एटलीस्ट कंसिडर करने वाला हूं। आपका क्या ओपिनियन है कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा और ऐसी एजुकेशनल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Happy learning and I will see you very soon.